अगर आपको चेक किसी को साइन करने के लिए भेजना है तो आप रिसीव पे क्लिक कीजिए, फिर अमाउंट एंटर कीजिए, जिस दिन का चेक होगा उस दिन का डेट सेलेक्ट कीजिए, उसके बाद उनका नंबर डालिए, नंबर डालने के बाद उनका नाम कंफर्म कर लीजिएगा एंड उसके बाद आप रिसीव पे क्लिक करते हो तो उनके पास रिक्वेस्ट चला जाता है चेक साइन। आप ये सेम चीज़ अपने रिसीविंग और not sign section में जाके चेक कर सकते हो कि आपने ये चेक भेजा है उनको। एक बार वो साइन कर देते हैं, फिर आपका ये same cheque not sign section से साइन वाले सेक्शन में आ जाएगा। फिर आप साइन वाले सेक्शन में जाके चेक कर सकते हो कि आपको इस दिन ये चेक ड्यू है।